नमस्ते साथियो, स्वागत आप गाइक बार फिर से एक टेक में तो आज हम मैथेमेटिशन टोपिक के अकॉर्डिंगली लेने वाने हैं टोपिक एक मेजरमेंट मैजरमेंट हमने देखी है कहीं परकार की जैसे कि हमें यहीं नहीं पता होता कि एक फिट में कितने इंच हैं इंच को हम में कैसे करते हैं म को सेंटीमेटर में कैसे करते हैं किलोमेटर को मीटर में कैसे करते हैं अभी तक यही आइडिया नहीं है तो हमें इसी टोपिक को हमने थोड़ा सा अच्छे डंग से सीखना है ताकि क्लियर हो जाए कि बेसिकली फिट इंच mm cm होते क्या है तो बेसिकली जो हम स्केल यूज़ करते हैं जिसको हम रूलर बोलते हैं या देशी भासा में फूटा भी बोल देते हैं उसमें क्या होता है अगर हम ध्यान से देखें तो ओल्मोस्ट ऐसे होता है यह जिरो वाला होता है यहां से 12345 थोड़ी सी बड़ी लाइन फिर 1234 थोड़ी सी बड़ी लाइन इसको एक बोल देते हैं दन 12345 12345 यह टू इसे प्रकार 12345 12345 ऐसे चलता रहता है तो ऐसे तीन होता है अब ध्यान से देखें तो यह जो गैप है यहां से यहां तक का जो गैप है जो मैंने छोटे-छोटे डोट्स लगाए हैं इनको बोला जाता है एम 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 मीन्स मिलीमीटर क्लियर ओके अब यह जो मिलीमीटर होता है यह बिसिकली यहां से लेकर करके यहां तक रहें मैं काउंट करूं तो 123456789 10 यहां से यहां तक सेंटीमेटर है इसको मैं बोलेंगा वन सेंटीमेटर तो वन किसके हो गया है टेन टेन डिविजन और जो टेन डिविजन आँ क्या है एम एम यानिकी एक अम अगर बात कर तो एक मैं इतना सा बिल्कुल इतना सा आप खुद देख लिजी यहाँ से कि यहाँ तक की दूरी इसको क्या बोलेंगी यह वन अम अब एक में इतना सब एक सेंटीमेटर में दस हो गए उसी परकारिया आगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे इतना तो में आइडिया है कि एक मेंटर के अंदर एक मेंटर के अंदर 100 सेंटीमेटर अगे तो जो हमें यह पता है कि एक मेंटर के अंदर 100 सेंटीमेटर होते हैं हमें फिर के रिलेशन निकालना होता है कि 100 सेंटीमेटर में तो 100 सेंटीमेटर का एक मिटर बनता है फिर अगर कोई हमारे से पूछ लें कि वहाई एक सेंटीमेटर हैं मिए कितने मि это होते हैं पिर आकंगे होगी नहीं सकता अब अगर ध्यान से देखो तो सो सेंटिमेटर को अगर मैं इधर लेकर करके जाओंगा कि यहाँ पर रख दूँगा तो यहाँ पर वन रख दिया यह मैंने यहां लिख दिया और जो सो इधर जब इधर जाएगा क्योंकि यहाँ पर मल्टिप्लाई हो रहा है इधर जाकर करके डिवाइड हो जाएगा तो वन डिवाइड़ बाई हंडर मीटर आजाएगा और इसको फिर कैसे देनोट करते हैं वन टू टू जि दो जिरो थी वन टू तो डो डिजिट्स के बाद में डॉट वाण टू डॉट इसके आगे जिरो लोगा दो इतने मीटर यानिकी एक सेंटिमेटर में 0.01 मीटर होते हैं जो हम अजूम भी नहीं का सकते कितना हुआ क्योंकि बैसिकलिए वह एक में भी नहीं हुआ एक मेंट कर लेंगे उसी प्रकार अगर हमारे से यह पूछ लिया जाए यहां से यह इसके अपॉडिनली था यहां से यह पूछ लिया जाए कि एक mm में अब यहां से देखो 10 मैंने 10 mm था ना इस 10 mm को मैं यहां लिक रहा हूं और यहां से मैंने 10 का 1 बना लिया जैसे मैंने 1 बनाया तो जो 10 इदर था वो इदर जाकर के 1 by 10 हो जाएगा यह तो हुलं कि उत्यक्त से बॉल होने से करा लेदा अब फिर से मैं से डो depreci plan है एक जिरो है तो एक डिजिट के बाद में डूट अम एक डिजिट तो यह होगी तो वन डॉट उसके बाद में 0 लगात दो सैंटीमेटर है तो सेंटीमेटर यानिकि 0.1 cm हो गए एक एम एम में क्लियर ऑगे अब थोड़ा यहां देखते हैं हम हमें यह आइडिया होता है कि एक फूट में 12 इंचिस होते हैं क्लियर अब इसको मैं ऐसे भी देनोट कर सकता हूँ कि व daí is equal to here ru अब बोलते हैं कि यह फूट बोलते हैं इसीट बोलते हैं बेसिकली फूट और फिट सिंगूलर और plural है अगर singular foot है तो plural feet है पर ग्जांपल और two foot हो जाये गए तो हम उसको दो foot ना बोल करके 200 feet बोलेंगे यहां से मेज़ना चला कि एक फूट के इंदर 12 इंचिस होते हैं अब यहां से हमें यह थोड़ा सा यह भी होना चाहिए कि एक फूट में अगर 12 इंचिस होते हैं और एक फूट लगबग मेरा कि यहां से बनता है इधर यहां पर जीरो और यहां पर इतना एक फूट बनता है लगबग तो यहां से मैं यह कह सकता हूँ एक relation और होता है मेरे पास एक फुट बराबर होता है टुब फॉट फाइफ फॉर कि सेंटिमेटर के एक फुट बराबर होता है टू-पर फॉर सेंटिमेटर और इसको मैं और क्या लिख सकता हूं अब अगर mm की बात की जाए तो mm में क्या होता है ये जो dot है ये इधर shift कर जाएगा क्योंकि एक centimeter बराबर होता है 10 mm के एक centimeter 10 mm के बराबर होता है तो 2.54 कितने के बराबर होंगे यानि की ज़्यादा ही होंगे एक centimeter अगर 10 mm के बराबर होता है यहां कि डिजेट्स बढ़ रही है तो 2.54 सेंटिमेटर डिजेट्स बढ़ाएं की ज्यादा के बराबर होगा सिंपल आपको क्या करना है यह वाला डोट यहां से मुव करके यह दर मूव कर देना है तो मींस 25.4 25.4 के बराबर होता है एक फिट क्लियर है ओके जी हाँ यहां से मैं यह भी बता था एक मेटर में सो सेंटिमेटर होते हैं इसका रिलेशन और करते हैं कुछ कि अगे जो जो रिलेशन पता है मैं वह बताते जा रहा हम आपको एक फूट में 2.5 पर सेंटिमेटर एक फिट में 25.4 mm और ओके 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 यहां थोड़ा सा क्लियर करना एक फूट में 12 इंचिस होते हैं यहां पर मैं बात कर रहा हूं एक इंच की यहां तक एक इंच है एक फूट तो यहां से यहां तक आगे जाकर करके बनेगा ऐसी आजा गया है एक फूट में 12 इंचिस और एक इंच में 2.54 सेंटीमेटर और एक इंच में ही 25.4 mm होते हैं अब अगर यह पूछ लिया जाए कि एक फुट में कितने सेंटिमेटर होते हैं एक फुट में कितने सेंटिमेटर होते हैं पहले तो में यह पता होना चाहिए कि एक फुट में 12 इंचिस होते हैं तो हैं पर 12 लिख दिया अब मुझे यह पता करना है कि इसमें सेंटिमेटर कितने होते हैं तो मैं 12 इंचिस को मुल्टिप्लाई कर दूं अगर एक इंच में जितने सेंटीमेटर होते हैं 2.54 से तो एक्जेक्टली मेरे पास आ जाएगा कि एक फुट में कितने सेंटीमेटर होते हैं करके देखते हैं यह दिए 30.48 सेंटीमेटर तो एक इंच के अंदर 30.48 सेंटीमेटर होते हैं अब अगर यह पूछ लिया जाए कि एक फिट में कितने में होते हैं तो में करना पड़ेगा यह डोट किदर शिफ्ट कर देना है यानि कि 304.8 mm यानि कि 304.8 mm होते हैं एक इंच के अंदर तो एक फिट के अंदर 304.8 mm होते हैं और एक फूट के अंदर ही 30.48 सेंटीमेटर होते हैं अच्छा और का रिलेशन निकल सकता है एक मिटर में अब हम रिलेशन निकालेंगे कि एक मिटर में कितने फिट होते हैं एक मिटर में 3.28 अब फूट बोलूँगा या फीट बोलूँगा फीट में 3.28 फीट होते हैं क्योंकि फूट फूट ना रहकर के प्लूरल बन चुका है तो अब फीट कहलाएगा तो एक मिटर में 3.28 फीट होते हैं उसी प्रकार अगर यह पूछ लिए जाए कि एक मिटर में कितने इंचव होते हैं अब इंचिस के अच्वर्डिंग लिए का करें कि हम 3.28 अगर फीट है और एक फूट में कितने इंचोंते हैं 12 इंचिस तो इसको 12 से मृटिप्लाइब कर देंगे अब लसा मिल्टिप्लाइब करने के है थर्टी नाइन पॉइंट थ्री सिक्स और आगर हम ओवराल कैकुलेशन करेंगे तो यहां वे थर्टी ना रहा करके 39.37 रहा जाता क्योंकि यह 3.28 भी नहीं होता है तो उसको हम तुरुपाइट लिखते हैं तो एक्जेक्टली जपन वन मीटर में तुरुपाइट सब्सक्राइब करेंगे तो 39.37 इंचीज निकलता है एक मिल्टर में 39.37 इंचीज होते हैं क्लियर होगे और हमें यह भी पता है कि एक किलोमेटर के अंदर 1000 मीटर होते हैं क्लियर होगे और क्या हो सकता है और मॉस्ट हो गया है सेंटीमेटर को हमने मिलीमेटर में कर लिया मीटर को सेंटीमेटर में कर लिया सेंटीमेटर को मीटर में भी कर लिया एमम को भी सेंटीमेटर में कर लिया यहां से एक फिट को 12 इंचीज होते हैं अब य यसी देख लेते हैं कि ही एक कод लिखें निए कि टने होते हैं एक एन्च में कितने होते हैं one कि या वे एक इंची रखा मैंने ट्रेल जा करके डिवैड हो जाएका तो बन िवैड़ भाइक तो यह कितना नेगलेगाesus अब अज़र पॉइंट जिरो पाइट जिरो एट थ्री एक इंच में 0.083 फिट होते हैं इसको मैंने जब क्या काटा तो 0.083 इंच बनता है इंच इदर है फिट इदर है ओके और क्या पूछ सकते हैं कि इसमें पूछ सकते हैं कि एक इंच में कितने मेटर हो सकते हैं तो इंच को यह रखो वन इंच यहां रख दो तो वन डिवाड़ बाए 39.37 जो भी आएगा वह मेटर हो जाएगा क्लियर अगे अब थोड़ा सा चेंज कि अगर यह लिखा हो 3.5 फिट इसमें कितने फिट है और कितने सेंटिमेटर हो तो हम डिरेक्ट ली यह बोलेंगे तीन फिट और ऑफ पांच इंच घलत इसका अंसर क्या है थीन फिट और 6 इंचिज सिक्स इंचिस यह स्टीन क्यों क्योंकि 3 तो त्री फिट हो गया और पांच क्या है प्रॉंइंट फिट है और पॉंइंट फॉइंट फॉइड एक फिट इतना फॉय फॉय पॉय्ट साइग अधा-ऒड़ फीट और अधा-धा-धिस भराबर होता है अगर पूरा-फूड फोड्र प्राल इंचेस के बराबर है तो आधा- प्रकार अच्छे चेंज के बढ़ा वरोगा तो प्माइट फाइव का मतलो छे इसी प्रकारा कर लिख दिया जाए 3.25 फिट यह क्या होगा यह होगा ट्री फिट और 25 इंचिस राउं क्या होगा अरे भाई थी फिट यह और पॉइंट 25 टूफ़ीड यानिए की 0.5 कभी आदा परेंट 25 का दाट आठाए पॉइंट तो फैड़ अब आधे भी आदा अगर छे इंच था तो छेप आदा कितना हो गया तीन जएनिंग तील फूट तीन फिट और और 75 इंचीज रॉंग यह रॉंग क्या होगा थ्री फिट और 0.75 अब देखो अधा और यह अधे का अधा यानि कि आधे में अगर यह जोड़ दू पॉइंट फाइं में पॉइंट टूफाइं जोड़ दू तो कितना बन जाता है पॉइंट सेवन फाइब यानि कि तीन 9 इंच क्लियर इसको थोड़ा सा और वेरिफाइब करें तो हमने क्या लिखा है 3.5 फिट में 3 फिट और 6 इंचिज निकले हैं क्लियर यानिकी तीन फिट में कितने होते हैं 12 इंच 3 x 12 इंच प्लस 6 इंच यह तो टोटल इंचिज कितने होगे तोयल तर्टी सिक्स इंचिस प्लस 6 इंचिस पॉकितना हो गया 36 प्लस इक्सी 6 इंचिस 42 इंच इस एक लिए अगर हम यह कर रहे थे यह सही है कि अगर हम यह करते हैं यह वाला जो घलत वाला है इसको अधर देखते हैं कितना बनता है 3.5 fit is equal to kitana लिखा हमने 3 feet or 5 inches यानि की 3 multiply by 12 inches plus 5 inches is equal to 12 through the 36 inches plus 5 inches that is equal to 36 multiply 36 plus 5 41 inches that is wrong यहां 42 inches बनता और यहां पर 11 inches बना रहे हो यह जलत है अगर और असान तरीका देखना है तो इसको मैं और किस तरीके से कर सकता हूं देखिए अगर 3.5 fit है अगर मुझे डिरेक्ट इंचीज निकालने हो यानिके 42 inches आना चाहिए अगर मेरा सही है तो क्या कर आप 3.5 fit को multiply कर दो 12 inches क्योंकि मुझे पता है कि एक fit में 12 inch होते हैं तो 3.5 में कितना होंगे बाराइं 3.5 multiply by 12 inches कितना बन जाता है 42.0 inches अब बताओ यह और यह सही है नहीं है मींच यह अंसर सही है अगर उससे करके देखें जो आप बोल रहे हो 3.5 फेट इस इक्वल टू कर कर देजाए 3.5 multiply 12 inches कर दिया जाए तो कितना बनेगा यह तो अंसर हमारा यह निकला अब 3.5 ना लेकर के कुछ और लेकर के देखें 3.25 लेकर कर देखें 3.25 तो एक तो एक्जेक्ट कितना निकलेगा हमारा 39.00 इंचेज में 39 इंचेज लेकर करेक्ट और इसको हमने 3.25 का हमने क्या बना रहा है अपना भी देख लेते हैं क्या बना है हमने 3.25 फिट इस इकल टू कितना बना है हमने 3 फिट और 3 इंचेज वरिफाइ करने के लिए क्या करेंगे हम 3 फिट को मल्टिप्लाइ कर देंगे 12 से तक यह इंचेज में कि देट इस इकल टू कि 39 इंचेज कौन सा सही हुआ यह और यह सही होगे कि क्लियर तो आशा करता हूं मैजर मेंट का टोपिक आपको समझ आया होगा फिर भी भी मैजर मेंट से रिलेटेड कुछ डाउट रहते हैं तो आप प्लीज कमेंट कीजिएगा जल्दी से जल्दी उनके अकोडिंग लिए भी कुछ नई वीडियो बनाई जाएगी तब तक के लिए धन्यवाद